नमस्कार दोस्तों स्वाइब आपका आपके अपने चैनल में देखे सुप्रिम कोड के अंदर कुछ वकैंसिया है उन्हीं के बारे में बात करेंगे और आपको कोई भी इंफोर्मेशन अगर नहीं पता चलती है तो आप कमेंट करके बताए हम दुवारे से वीडियो बना दे इस कारो आपका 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 अपका बात कर लेते हैं वीजिवारे मिनिममं स्पीड आपकी 35 पर वायड होने चाहिए English में typing आनी चाहिए आपको knowledge of computer की होनी चाहिए ठीक है यह आपकी होगी details qualifications की अब age की बात करते हैं यह आप आप यहाँ देख सकते हैं कि 1,7,2,022 तक आपकी 18 से लेकर 30 के बीच में age होनी यह कम से कम 18 और 30 30 से ज़्यादा आपकी age होगी तो आपको इसमें consider नहीं किया जाएगा आप देख सकते हैं जो SC, ST candidates हैं OBC candidates हैं उनको relaxation मिलेगा ठीक है जो physically handicap है उनको भी relaxation यहाँ पर मिलने वाला है यह आपका exam रहेगा exam में क्या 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 आने वाला है उसमें आपको essay writing आनी चाहिए लिख रखा है पूरा detail आप पढ़ सकते हैं इसका भी दो गन्टेका का paper होगा और जो speed होगी वो आपका 10 minute का test होगा तो इस तरीके से आपका exam की भी पूरी detail दे रखिए और आपकी qualifications होगी आपकी age होगी तो इसमें अगर आपको कहीं पर भी कुछ समझ में नहीं आता है तो आप दुबारा से comment कर सकते हैं आपको online form बरना है यहाँ पे इनकी website दे रखिए www.sci.gov.in यहाँ पे आपको जाना है online form बरना है आपको 18.6.2022 से यह form start हो चुके हैं और fees जो है journal candidates के लिए लिख रखिए 500 other candidate के लिए 250 रुपे fees रहने वाली है ठीक है अगर आपको कहीं पे भी कोई दिक्कत लग रही है यह date है इसकी पूरी 18.6.2022 से form start हो चुके हैं और 10.7.2022 इसकी last date रहने वाली है ठीक है उसके अलावा भी यहां पे लिख रखाया आगे कि कितने केवी का फोटो होना चाहिए किस तरीके से आपका form भरा जाएगा यह पूरी detail इनने यहां पे लेख रखी है आप देख सकते हैं अगर आपको कहीं पे भी को दिक्कत आती तो कमेंट करके जरूर बताईए मैं आपक वीडियो में आके आपको पूरी full information और भी अगर कहीं दिक्कत आएगी तो देदी जाएगी तो बहुत जबरता सेलरी है बहुत अच्छी पोस्टे हैं तो जरूर स्टडी कीजिए और यहां पे जरूर अपलाई कीजिए और अच्छी से आप एक अपनी जॉब ले लेजिए बितनि मत